अगर अचानक घर में मेहमान आ जाए या फिर बच्चों को कुछ चटपटा खाने का मन हो, अगर आप चाय के साथ कुछ tasty खाना पसंद करते हैं या फिर चाय के साथ कुछ स्नैक्स बनाना पसंद करते हैं तो इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। आप इसे घड़ी देख के पाँच मिनट में बना करके तैयार कर सकते हैं। चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को छोटा सा लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ ले रही हूँ दो उबला हुआ आलू। आलू को सबसे पहले आप उबाल करके फ्रिज में रख दें ताकि आलू जो है अच्छे तरीके से ठंडा हो जाए। अब आलू को सबसे पहले चाकू की मदद से हम इस तरह छोटे छोटे से पीसेस काट करके तैयार कर लेंगे ताकि आलू अच्छे तरीके से मैश हो जाए। मैं जो यहाँ आलू इस्तेमाल कर रही हूँ वो हल्का सा गर्म है। अगर आप एकदम ठंडा आलू इस्तेमाल कर रहे हैं तो आलू को आप कद्दूकस कर लें। अब ये थोड़ा सा गर्म आलू है तो मैं इन्हें फोक की मदद से अच्छे तरीके से मैश कर लूँगी। आलू को मैश करते हुए आप एक छोटी सी बात ध्यान में रखिएगा कि आलू में कोई भी बड़ा सा गुठली ना हो। तो देखिए आलू को मैं अच्छे तरीके से मैश कर ली हूँ। इसी के साथ मैं इसमें ऐड करूँगी दो हरी मिर्ची बारीक कट करके। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। हरी मिर्च ऐड करने के बाद इसी के साथ मैं इसमें डालूँगी एक प्याज। प्याज को आप एकदम बारीक काट करके डालें। इसी के साथ मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक। इसी के साथ डालूँगी सात से आठ लहसुन की कलियाँ जिसे मैं पहले ही कद्दूकस कर ली हूँ। अगर आपके पास लहसुन का पेस्ट है तो एक चौथाई चम्मच आप इसमें डाल सकते हैं। इसी के साथ डाल देंगे फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया। अब इसे हम साइड में रख देते हैं। नाश्ते को tasty और कुरकुरा बनाने के लिए ये सबसे पहले ले रहे हूँ एक छोटा मिक्सर का जार। इसमें मैं डालूँगी दो ब्रेड। ये फ्रेश ब्रेड है, अगर आपके पास पहले से ब्रेड पड़ा हुआ है तो आप उस ब्रेड से भी इस नाश्ते को बना सकते हैं। सबसे पहले ब्रेड को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ करके इसे मिक्सर के जार में डाल देंगे और इस तरीके से हम इन्हें ब्रेड क्रम्स बना करके तैयार कर लेंगे। ब्रेड को आप एकदम माहीन पीसे ताकि आलू के साथ ब्रेड अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए। अब जो हम ब्रेड पीस करके रखे हुए थे इसमें हम डाल देंगे, यानी कि आलू वाले बाउल में हम इसे डाल देंगे। इसी के साथ इसमें मैं डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स, आधा छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर। बस इसके अलावा हम यहाँ कोई भी और मसाला इस्तेमाल नहीं करेंगे। इसी के साथ मैं इसमें डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच नमक और नाश्ते में बाइंडिंग देने के लिए मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ दो चम्मच कॉर्नफ्लावर। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है तो अरारोट इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर दो चम्मच आप मैदा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अरारोट, कॉर्नफ्लावर या मैदा आपके घर में कोई भी चीज़ हो इस नाश्ते में बाइंडिंग देने के लिए आप यूज कर सकते हैं। अगर आपको बेसन का फ्लेवर पसंद है तो आप इसमें दो चम्मच बेसन भी ऐड कर सकते हैं। अब सभी चीज़ों को हाथों से मिक्स करते हुए इन्हें हम डो के फॉर्म में ला करके तैयार कर लेंगे। अगर ये इस तरीके से मिक्स करते हुए हाथों में चिपक रहा है तो हाथों में आप थोड़ा सा तेल लगा करके इन्हें अच्छे तरीके से मिक्स करते हुए हम इन्हें डो के फॉर्म में ला करके तैयार कर लेंगे। और देखिए मैं इन्हें अच्छे तरीके से मसल करके चिकना कर ली हूँ और ये अच्छे तरीके से डो के फॉर्म में आ गया है। इस नाश्ते को बनाना इतना ज़्यादा आसान है कि अगर मेहमान अचानक आ जा रहे हैं तो इसे बना करके आप फटाफट से सर्व कर सकते हैं। बच्चों को टिफिन देना हो या फिर आपको कुछ चाय के साथ क्रिस्पी खाने का मन करता है तो इस नाश्ते को आप आराम से बना करके तैयार कर सकते हैं। अब इसे बनाने के बाद चलिए हम इस नाश्ते को शेप दे देते हैं। इसके लिए हाथों में आप थोड़ा सा तेल लगा ले। मैं इस तरीके से इसका लंबे लंबे से इस तरीके से रोल बना करके तैयार कर रही हूँ। आप चाहे तो इसे स्क्वायर शेप में बना सकते हैं या फिर गोल शेप में भी इस नाश्ते को आराम से आप बना करके तैयार कर सकते हैं। लेकिन एक बार इस तरीके से बना करके देखिएगा, फटाफट से इस तरीके से शेप में सारे नाश्ते को आप बना करके रेडी कर सकते हैं। सभी नाश्ते को मैं इसी तरीके से बना करके तैयार कर ली हूँ। नाश्ते को क्रिस्पी बनाने के लिए मैं यहाँ यूज कर रही हूँ दो चम्मच ब्रेड क्रम्स।
अगर आपके पास मार्केट का ब्रेड क्रम्स नहीं है तो आप जब ब्रेड क्रम्स बना रहे हैं दो फ्रेश ब्रेड को पीस करके, उसी समय आप दो एक्स्ट्रा ब्रेड को पीस करके ब्रेड क्रम्स बना करके दो चम्मच ब्रेड क्रम्स को आप साइड में रख दें। मैं इसमें कोटिंग करने के लिए मार्केट का ब्रेड क्रम्स इस्तेमाल कर रही हूँ। एक नाश्ते को उठाएँगे इस तरीके से ब्रेड क्रम्स में डालते हुए इसे अच्छे तरीके से हम इसे कोट कर लेंगे। पहले आप जिस शेप में नाश्ते को बनाए हैं बस उसी तरीके से आप उसे हल्का फुल्का सा शेप दे करके सभी नाश्ते को बना ले और जब इसे आप ब्रेड क्रम्ब से कोट करें तो अच्छा सा शेप दे ले। देखिए मैं इसे पहले इस तरीके से रोल कर ली हूँ और जब ब्रेड क्रम्ब से इसे अच्छे तरीके से कोट कर रही हूँ तो अच्छा सा एक शेप आ जा रहा है। देखिए कुछ इस तरीके से सारे नाश्ते को मैं बना करके तैयार कर ली हूँ। अब चलिए इन्हें हम फ्राई कर लेते हैं। इन्हें फ्राई करने में बिल्कुल भी ज़्यादा समय आपको नहीं लगेगा। तीन मिनट में इस नाश्ते को आप फ्राई करके तैयार कर सकते हैं। सबसे पहले तेल को आप अच्छे तरीके से गर्म करें। ठंडे तेल में इस नाश्ते को बिल्कुल भी ना फ्राई करें, क्योंकि नाश्ता जब ठंडे तेल में आप इसे फ्राई कीजिएगा तो क्रिस्पी नहीं बनेगा, बहुत ही ज़्यादा ऑयली बन जाएगा। इसीलिए गैस का फ्लेम आप हाई रखते हुए इस नाश्ते को सबसे पहले फ्राई करें। तेल को अच्छे तरीके से गर्म करेंगे और पूरा प्रोसेस में गैस का फ्लेम हम हाई करते हुए बस नाश्ते को हल्का सा हमें क्रिस्पी कर लेना है। जैसे ही तेल में आप सारे नाश्ते को डाल दीजिएगा, कुछ सेकंड के लिए आप इसे छोड़ दें, यानी कि 20 से 30 सेकंड के लिए आप इसे छोड़ दें और उसके बाद इसके साइड को आप चेंज कर दें। देखिए कितना फटाफट से इसका कलर जो है ना आ जाता है, क्योंकि इसमें कोई भी चीज़ों को हमें पकाना नहीं है, बस इसको थोड़ा सा हमें क्रिस्पी कर लेना है। देखिए फटाफट से इस नाश्ते को मैं फ्राई कर ली हूँ। दो से तीन मिनट में नाश्ता अच्छे तरीके से फ्राई हो जाता है। और बस एक एक करते हुए हम इस ना, सारे नाश्ते को छन्नी में निकाल लेंगे ताकि एक्स्ट्रा तेल इसी पैन में निकल जाए और सारे नाश्ते को मैं फ्राई करके तैयार कर ली हूँ। आप इसे टमाटो केचप के साथ सर्व कर सकते हैं, हरा धनिया की चटनी बना सकते हैं। अगर मेरी आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट है वीडियो को छोटा सा लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। अपने फ्रेंड्स और फैमिली में जरूर शेयर कर दीजिएगा। कमेंट करके जरूर बताइए कि मेरी आज की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी। एक बार ट्राई कीजिएगा, सभी को यह नाश्ता बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। आज बनाएँगे बस दो आलू से पाँच मिनट में बहुत ही क्रिस्पी और tasty सा नाश्ता, जिसे आप बहुत ही फटाफट से बना करके तैयार कर सकते हैं। छोटी मोटी भूख लगे या फिर बच्चों को कुछ अलग सा टिफ़िन बना करके देना हो तो इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आएगी, वीडियो को छोटा सा लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले मैं ले रही हूँ चार ब्रेड। मैं यहाँ पे फ्रेश ब्रेड का इस्तेमाल कर रही हूँ और व्हाइट ब्रेड का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास ब्राउन ब्रेड है, यानी कि जो आटे वाले ब्रेड होता है, उससे भी इस नाश्ते को आप बना करके तैयार कर सकते हैं। सबसे पहले ब्रेड को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे और इस तरीके से ब्रेड को हमें पीसना होगा। इसके लिए ले रही हूँ मिक्सर का जार। टूटे हुए ब्रेड को हम इस तरीके से मिक्सर के जार में डाल देंगे और इस तरीके से ब्रेड क्रम्स बना लेंगे। याद रहे कि ब्रेड को पीसते समय किसी भी चीज़ का इस्तेमाल नहीं करना है। देख पा रहे होंगे ब्रेड अच्छे तरीके से पिस चुका है। इसे हम एक मिक्सिंग बाउल में निकाल लेते हैं। अब इसी के साथ ऐड करूँगी इसमें दो हरी मिर्ची बारीक कट किया हुआ हो, बच्चों के लिए बना रहे हैं तो तीखी क्वांटिटी अपने हिसाब से कर ले। इसी के साथ एक प्याज ऐड कर रही हूँ, इस तरीके से रफली चॉप किया हुआ। दो चम्मच ऐड कर देंगे शिमला मिर्च बारीक कट किया हुआ। इसी के साथ ऐड करेंगे दो चम्मच पत्ता गोभी। अगर आपके पास पत्ता गोभी है तो डालें, नहीं तो स्किप कर सकते हैं।
इसी के साथ ऐड कर देंगे एक चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक। अदरक ऐड करने के बाद थोड़ा सा फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया डाल दें और इसको टेस्ट को बढ़ाने के लिए मैं इसमें ऐड करूँगी दो लहसुन की कलियाँ। लहसुन की कलियों को कद्दूकस करके डाल रही हूँ। अगर आपके पास अदरक लहसुन का पेस्ट है तो आधी छोटी चम्मच डाल सकते हैं। इसी के साथ बस थोड़े से मसाले ऐड कर लेते हैं, जैसे कि आधी छोटी चम्मच चिल्ली फ्लेक्स, एक चौथाई टीस्पून अजवाइन ऐड कर रही हूँ, आधा छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर और आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर। इसी के साथ आप चाहें तो चाट मसाला और गरम मसाला का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। नाश्ते को कुरकुरा बनाने के लिए इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच सूजी। आप बारीक मोटा किसी भी क्वालिटी के सूजी से इस नाश्ते को बना सकते हैं। इसी के साथ नाश्ते को मैं बाइंडिंग देने के लिए इस्तेमाल कर रही हूँ दो चम्मच बेसन। अगर आपको बेसन का फ्लेवर पसंद नहीं है तो इसके जगह पे गेहूँ का आटा इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर मैदे से भी इस नाश्ते को बना सकते हैं। स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर देंगे और इसी के साथ अब मैं इसमें डालूँगी आलू। बच्चों को aalu ka nasta बहुत पसंद होता है तो आप चाहें तो आलू डालें, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। दो उबला हुआ आलू ऐड कर रही हूँ तो आलू जो है थोड़ा सा गर्म है तो मैं इसे कद्दूकस कर ले रही हूँ। आलू को कद्दूकस करने के बाद अब इन्हें हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अगर आप इस नाश्ते को सुबह में बनाना चाहते हैं तो रात में आलू को उबाल करके फ्रिज में रख दें और जितनी भी सारी आप इसमें सब्जियाँ ऐड करना चाहते हैं, सब्जियों को भी रात में बारीक बारीक काट करके फ्रिज में रख करके सुबह में इस नाश्ते को बहुत ही फटाफट से बना करके तैयार कर सकते हैं। सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी और मिक्स करने के बाद इसे ढक करके छोड़ देंगे बस पाँच मिनट के लिए। और देख पा रहे होंगे पाँच मिनट के बाद मैं इसको दिखा रही हूँ, हाथों में अच्छे तरीके से थोड़ा सा तेल लगा ले और तेल लगाने के बाद इस तरीके से डो को मसलते हुए थोड़ा सा हम चिकना कर लेंगे। इसे रेस्ट पे रखना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हम इस नाश्ते में सूजी का इस्तेमाल कर रहे हैं तो पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे तो सूजी थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाता है, यानी कि फूल जाता है। आप इस डो को एक दिन पहले बना करके फ्रिज में रख सकते हैं, लेकिन आप इसमें कच्चा प्याज इस्तेमाल न करें। अगर आप प्याज डाल रहे हैं तो प्याज को थोड़ा सा भून करके इस्तेमाल करें, क्योंकि कच्चे प्याज से अक्सर नाश्ता खराब हो जाता है। नाश्ते को शेप देने के लिए सबसे पहले हाथों को धोकर के साफ कर ले और पानी से बस हाथों को थोड़ा सा गीला कर ले और इस तरीके से जिस तरीके से टिक्की बनती है ना, सेम उसी तरीके से हम इस नाश्ते को बना करके तैयार करेंगे। आपको जैसे भी शेप देना हो उस तरीके से इस नाश्ते को बना करके आप तैयार कर सकते हैं। मैं हाथों को गीला करके नाश्ते को बना रही हूँ, आप चाहें तो हाथों में थोड़ा सा तेल लगा करके भी फटाफट से नाश्ते को बना करके तैयार कर सकते हैं। अक्सर शाम में कुछ चटपटा खाने का मन होता है तो बस आलू को उबाल करके पाँच मिनट में इस नाश्ते को आप फ्राई करके तैयार कर सकते हैं। और देखिए इसी तरीके से मैं यहाँ पे इतने सारे टिक्की बना करके तैयार कर ली हूँ। अब चलिए इन्हें हम फ्राई करेंगे। तो इन्हें हम सेलो फ्राई करेंगे। तो पैन में सबसे पहले तेल को गर्म होने के लिए रख दें। जैसे ही तेल हल्का सा गर्म हो जाएगा, एक एक करते हुए पैन में हम नाश्ते को डाल देंगे। अगर आपके पास एयर फ्रायर है तो आप बिना तेल के भी एयर फ्रायर में फ्राई कर सकते हैं। तो देखिए मैं इस तरीके से इसे तेल में फ्राई कर रही हूँ। तो मीडियम फ्लेम पे हम इस नाश्ते को फ्राई करेंगे।
एक एक करते हुए मैं इस नाश्ते को पैन में डालूँगी और इसे डालने के बाद आप इसे तुरंत ही ना पलटे, दो से तीन मिनट के लिए छोड़ दे ताकि नाश्ता एक साइड से अच्छे तरीके से पक जाए। इस नाश्ते को हम मीडियम फ्लेम पे इसलिए पकाएँगे क्योंकि हम इसमें कच्ची सब्ज़ियाँ इस्तेमाल किए हुए हैं तो इसे पकने में थोड़ा सा समय लगता है। तो इस तरीके से गैस का फ्लेम मीडियम करते हुए नाश्ते को पका ले। देख पा रहे होंगे नाश्ते का कलर एक साइड से अच्छे तरीके से चेंज हो चुका है। तो बस चम्मच की मदद से अल्टी पल्टी करते हुए इसे अच्छे तरीके से हम क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। एक बैच को फ्राई करने में आपको पाँच मिनट का समय लगेगा तो आप पाँच मिनट में नाश्ते को फटाफट से ही बना सकते हैं। देख पा रहे होंगे नाश्ते दोनों तरफ़ से अच्छे तरीके से क्रिस्पी हो चुका है। तो बस गैस को हम बंद कर देंगे और बंद करने के बाद एक बड़ी सी करछी ले लें और इस तरीके से एक एक करते हुए हम नाश्ते को निकाल लेंगे ताकि एक्स्ट्रा तेल जो है इसी पैन में निकल जाए। तो देख पा रहे होंगे एक एक करते हुए मैं यहाँ पे सारे नाश्ते को निकाल करके सर्व कर लूँगी। अगर आप इस नाश्ते के साथ हरा धनिया की चटनी बनाते हैं तो बहुत ही ज़्यादा tasty नाश्ता लगता है। अगर आप इसे हरा धनिया की चटनी के साथ नहीं सर्व करना चाहते हैं तो टमाटो केचप के साथ भी नाश्ता बहुत ज़्यादा tasty लगता है। देख पा रहे होंगे नाश्ता कितना क्रिस्पी बन करके तैयार हुआ है, लेकिन अंदर से ऑयली बिल्कुल भी नहीं है। देखिए मैं तोड़ के दिखा रही हूँ। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। सभी को यह नाश्ता बहुत पसंद आएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कर दीजिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरी आज की रेसिपी आप लोग को कैसी लगी।